हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम करेंगे क्लास 10th का हमारा चैप्टर चल रहा था करंट Electricity. इसका नेक्स्ट टॉपिक है जिसका नाम है Resistance. स्टूडेंट्स, इसके, इससे पहले हमने जो वीडियो था उसमें पढ़ा था ओम्स लॉ के बारे में। ओम्स लॉ क्या था? पोटेंशियल डिफरेंस और करंट के बीच में एक रिलेशनशिप था। कैसा रिलेशनशिप था? उसमें ऐसा बताया गया था आपको कि जो potential difference across the end of the conductor होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है current flowing through the conductor. और इसके बाद आपने क्या किया, जो प्रोपोर्शनलिटी साइन है इसको हटा, हटाते हैं तो इक्वल टू का लगाते हैं और एक कांस्टेंट का यूज किया, और ये जो कांस्टेंट था इसको हमने नाम दिया Resistance of the conductor. तो अब इस Resistance के बारे में स्टूडेंट अब हम पढ़ेंगे। तो जो Resistance है इसका फॉर्मूला यहाँ से इस तरह से निकाल सकते हैं। देखिए जो आपका V is equal to क्या होता है, I R होता है। अब आर को अकेला छोड़ दीजिए, आई यहाँ मल्टीप्लाई में है, वी के इधर आके किस में हो जाएगा, डिवाइड में। तो ये इस तरह से Resistance का फॉर्मूला आ जाता है स्टूडेंट। अच्छा, रज-, Resistance का प्रॉपर डेफिनेशन पढ़ने से पहले एक बार देख लेते हैं कि Resistance जो ना होता क्या है। देखिए Resistance होता है ना वो कैपिटल आर से तो इसको डिनोट करते हैं, और वैसे क्या होता है, जैसे Resistance होता है जैसे कोई conductor है, conductor मतलब समझते हो ना, वायर है, वायर के अंदर से जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करता है यानी कि इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं ना, तो उन इलेक्ट्रॉन्स का ये जो conductor होता है वो रजिस्ट करता है, अपोज करता है उन इलेक्ट्रॉन्स का। उनको यानी कि फ्लो होने में क्या होती है, इलेक्ट्रॉन्स को दिक्कत होती है, यानी कि वो किसी भी तरह से उनका रजिस्ट कर सकता है conductor. यानी कि जो कंडक्टर्स के अंदर इलेक्-, एटम है, मॉलिक्यूल्स है, इलेक्ट्रॉन्स है, वो आपस में शायद कोलिजन कर रहे हो, जिसकी वजह से उनका जो फ्लो का इलेक्ट्रॉन्स जो फ्लो कर रहे हैं उनका रजिस्ट हो रहा है, अपोज हो रहा है। और जो इस तरह से किसी कोई भी कंडक्टर्स अपने अंदर जो इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं, करंट फ्लो हो रहा है, उसका रजिस्ट करता है, अपोज करता है, वो उसका क्या होता है, Resistance होता है। Resistance नाम से पता चला, देखिए Resistance मतलब रजिस्ट कर रहा है, अपोज कर रहा है, किसका, इलेक्ट्रिक करंट का। किसी का, कोई भी conductor है वो क्या कर रहा है, रजिस्ट कर रहा है, अपोज कर रहा है, किसका, जो इस conductor के अंदर करंट फ्लो हो रहा है उसका, तो उसको Resistance कहते हैं उस conductor का। कैपिटल आर से डिनोट करते हैं स्टूडेंट। और इसका प्रॉपर डेफिनेशन क्या होगा, the property of a conductor due to which it oppose the flow of current through it is called resistance. The property, ये प्रॉपर्टी होता है किसका, किसी conductor का। क्या प्रॉपर्टी होता है conductor का कि ड्यू टू विच, जिसके कारण क्या होता है, ये अपोज करता है। किसका अपोज करता है, flow of current through it, जो conductor के अंदर से करंट फ्लो हो रहा है उसका अपोज करता है, और इस प्रॉपर्टी को कहते हैं Resistance of the conductor.
ये डेफिनेशन है, देखिए दो है, आप जो मर्जी आपको जो आसान लगे वो कर सकते हो स्टूडेंट। ये क्या है, ये देखिए नॉर्मली हमने जैसे ओम्स लॉ था V is equal to I R, इसके बाद हमने आर को अलग से निकाल लिया, जैसे ये रहा V is equal to I R होता है ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग। यहाँ से आर को अलग फॉर्मूला बनाएंगे, आर जो अकेला छोड़ देंगे, आई जो है वो क्या आ जाए वी के डिवाइड में आ जाएगा, तो आर इज इक्वल टू आ गया हमारे पास वी आई। आर क्या है, resistance of the conductor, V क्या है, potential difference of the conductor, और आई क्या है, current flowing through the conductor. तो स्टूडेंट्स देखिए आर इज इक्वल टू क्या हो गया, वी अपॉन में आई, यानी पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन में करंट। तो इसको हम डायरेक्ट ऐसा लिख सकते हैं ना, the resistance of a conductor is numerically equal to the ratio of potential difference across its end to the current flowing through it. यानी जो Resistance होता है किसी conductor का वो न्यूमेरिकली इक्वल होता है, किसके इक्वल होता है, रेशियो किस किस का, potential difference to the ends of the conductor to the current flowing through the conductor. तो ये जो फॉर्मूला है आप इसको ध्यान में रख के और ये डेफिनेशन जो आप बना सकते हो, ये भी लिख सकते हो Resistance के बारे में। इसके बाद में है स्टूडेंट जो Resistance होता है कंडक्टर्स का वो सब कंडक्टर्स में एक जैसा होता है कि अलग अलग होता है। कहने का मतलब हो गया सारे के सारे जो कंडक्टर्स होते हैं, सारे के सारे जो वायर्स होते हैं वो जो करंट का अपोज करते हैं वो एक जैसा करते हैं कि सब अलग-अलग तरह से अपोज करते हैं। स्टूडेंट्स जितने भी कंडक्टर्स होते हैं ना, टाइप्स, जितने भी टाइप्स के, उनमें जो अपोज होता है इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो का या इलेक्ट्रिक करंट का वो अलग-अलग होता है। क्यों? क्योंकि आपने ऐसा तो नाइन्थ क्लास में पढ़ा था कि सिल्वर जो है वो बेस्ट conductor होता है, इसके बाद कॉपर होता है, एल्यूमिनियम होता है, फिर आयरन होता है। यानी कि बेस्ट conductor की बात करें ना कि सिल्वर बेस्ट conductor होता है, इसका मतलब ये हो गया कि सिल्वर के अंदर जो अपोज है ना वो सबसे कम होता है, इसलिए वो बेस्ट conductor. बेस्ट conductor किस का मतलब हो गया कि उसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट है वो आसानी से पास हो जाता है, इजीली पास हो जाता है। और इलेक्ट्रिक करंट इजीली पास हो रहा है, इसका मतलब उस conductor के अंदर क्या हो रहा है, अपोज नहीं हो रहा है या बहुत कम अपोज हो रहा है, बहुत कम करंट का अपोज हो रहा है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन आसानी से जो है वो फ्लो हो रहा है, इलेक्ट्रॉन आसानी से फ्लो हो रहा है, इसका मतलब इसका जो Resistance है वो बहुत कम है। और आपको पता है इस फॉर्मूले से देखिए Resistance अगर कम होगा, ये दोनों वैल्यू एक दूसरे के क्या होती है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। Resistance कम होगा तो करंट क्या होगा, ज़्यादा होगा स्टूडेंट। तो इस तरह से जो बेस्ट conductor की बात कर रहे हैं ना, इसका मतलब ये हो गया कि उसका बेस्ट conductor का मतलब उसका Resistance कम है, उसके अंदर करंट जो है वो आसानी से जो है वो पास कर सकता है। यानी कि सब कंडक्टर्स के अंदर यही होता है। जैसे आप अगर मार्केट में कूलर लेने जाते हो ना, तो आप पूछते हो कि जो कूलर की मोटर है वो किसकी है, यानी कॉपर की है कि एल्यूमिनियम की है। तो जो कॉपर की मोटर होती है ना, आप उसको प्रेफरेंस देते हो। ऐसा क्यों करते हो? क्योंकि जो कॉपर है ना वो एल्यूमिनियम से बेस्ट conductor है। अब वो बेस्ट conductor आपकी जो कूलर का मोटर है वो अगर कॉपर की होगी तो उसमें जो इलेक्ट्रिक करंट है ना वो आसानी से पास करेगा, इलेक्ट्रिक करंट आसानी से पास करेगा। इसका मतलब ये हो गया कि उसके अंदर जो वायर का जो Resistance है वो कम हो गया है। और Resistance कम होने का दूसरा फायदा देखिए, Resistance का मतलब इलेक्ट्रिक करंट का अपोज, इलेक्ट्रिक करंट का अपोज का मतलब इस conductor के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स जा रहे हैं उनके फ्लो का रजिस्ट हो रहा है, अपोज हो रहा है। अगर किसी चीज़ के फ्लो का रजिस्ट हो रहा है, अपोज हो रहा है, अपोज वो किसी तरीके से हो सकता है। इस conductor के अंदर जो एटम है, मॉलिक्यूल्स है, जो इलेक्ट्रॉन चल रहे हैं वो आपस में शायद कोलिजन हो रहा हो उनके बीच में। और आपको पता है जब भी कोई चीज़ आपस में टकराती है, कोलिजन होता है, तो हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है स्टूडेंट। जैसे सर्दियों में ऐसे करते हैं ना तो हाथ गर्म हो जाते हैं, यानी कि हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है। और इसी तरह से जो वायर्स अगर जिनका Resistance ज़्यादा है, ऐसे वायर का यूज़ करेंगे, जैसे अब हम कूलर की मोटर जो है कॉपर की ना लेके आयरन की लेंगे तो क्या होगा, आयरन का Resistance ज़्यादा है, Resistance ज़्यादा होने की वजह से उसके अंदर जो करंट फ्लो होगा उसका अपोज ज़्यादा, अपोज ज़्यादा का मतलब उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं उनका अपोज ज़्यादा, उनका अपोज ज़्यादा का मतलब जो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं वो आपस में क्या होगा, कोलिजन की टेंडेंसी ज़्यादा, कोलिजन की टेंडेंसी ज़्यादा हो जाएगी। तो इसका मतलब क्या होगा, जो कंडक्टर्स है वो क्या हो जाएंगे, जो कंडक्टर्स है वो आपका जो इलेक्ट्रिक एनर्जी है वो ज़्यादा से ज़्यादा हीट एनर्जी में चेंज होगी, यानी conductor जो है ना वो गर्म हो जाएगा, और गर्म होने की वजह से आपका जो कूलर का मोटर है वो ख़राब हो सकता है स्टूडेंट। तो हम ऐसा कभी नहीं चाहेंगे कि जो हमारा conductor हम यूज़ कर रहे हैं वो गर्म हो जाए, या उसका जो इलेक्ट उसके conductor की वजह से जो इलेक्ट्रिक एनर्जी है वो हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाए, हमारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी वेस्ट चली जाए स्टूडेंट। तो इसके लिए क्या करते हैं, यानी कि ऐसे conductor का यूज़ करते हैं जिनका Resistance कम हो, जिनके अंदर जो इलेक्ट्रिक करंट है वो आसानी से क्या कर जाए, पास कर जाए स्टूडेंट। तो इसके लिए देखिए इलेक्ट्रिक सब, इसका मतलब जो जितने भी conductor है उनका जो कंडक्टर्स का Resistance है वो अलग-अलग होता है स्टूडेंट, अलग-अलग होता है। तो हमें क्या पता होना चाहिए, यानी कि इस Resistance का कितना है, इसका कितना है, इसका कितना है, इस तरह से पता करेंगे, यानी कि मैग्नीट्यूड चाहिएगा, एक यूनिट चाहिएगा। तो उसके लिए क्या करते हैं कि Resistance को मापने के लिए SI unit का यूज करते हैं स्टूडेंट। तो जो Resistance है उसका SI unit जो है ना ओम होता है। क्या होता है, ओम होता है स्टूडेंट। इसको इस तरह से भी लिख, लिखते हैं, ये स्टूडेंट इसका साइन होता है। जैसे अब हम कह सकते हैं, मान लीजिए किसी conductor का Resistance 5 ओम है, तो हम कहेंगे कि 5 ओम है, और लिखेंगे कैसे, देखिए 5 ओम ऐसे लिखेंगे, 10 ओम है, 20 ओम है, 50 ओम है, 100 ओम है, इस तरह से Resistance को जो है ना हम लिख सकते हैं स्टूडेंट। तो आपको याद रखना है कि जो SI unit होता है Resistance का वो ओम होता है स्टूडेंट, और इस तरह से इसको डिनोट करते हैं। इसके बाद है जैसे क्वेश्चन आता है स्टूडेंट की जो SI unit है, एक तो पूछेगा कि what is the SI unit of the resistance, आप बता सकते हो आसानी किससे कि ओम होता है। एक आपसे क्वेश्चन पूछता है कि define the SI unit of the resistance, जो resistance का SI unit होता है उसको डिफाइन करो। तो मैंने पहले भी बताया था किसी भी SI unit को डिफाइन करने का मतलब वो पूछ रहा है कि उसका वन यूनिट का वैल्यू कितना, यानी कि one ohm resistance की वैल्यू पूछ रहा है स्टूडेंट। आपको क्या बताना है फिर, one ohm resistance कितना होता है। तो one ohm resistance कितना होता है स्टूडेंट, यहाँ देखिए resistance का फॉर्मूला क्या होता है, R is equal to V upon में I, V potential difference, I electric current. तो यहाँ आर जो है ना वो one ohm resistance, one ohm कब होगा स्टूडेंट, तो बिल्कुल आसान है, resistance को वन ओम करने के लिए क्या करना पड़ेगा, जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो अगर वन वोल्ट हो जाए और जो इलेक्ट्रिक करंट है वो वन एम्पियर हो जाए, तो वन से वन कैंसिल, हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा वन, तो resistance कितना आ जाएगा स्टूडेंट, वन ओम आ जाएगा। तो इसी तरह से आप डिफाइन करके लिख सकते हो। The resistance of a conductor is said to be one ohm. किसी भी रेजिस्टेंस, किसी भी conductor का जो resistance है उसका हम कहेंगे कि ये वन ओम है। कब कहेंगे, when a potential difference of one volt, जब हम पोटेंशियल डिफरेंस जो है ना वन वोल्ट का अप्लाई करेंगे इसके एंड्स पे, and a current of one ampere flow through it, और जो करंट है वन एम्पियर का वो अगर इससे फ्लो कर रहा है, इसका मतलब जो resistance है वो कितना स्टूडेंट, one ohm resistance है। एक बार फिर देख लीजिए स्टूडेंट, one ohm resistance कितना होता है, the resistance of a conductor is said to be one ohm if when a potential difference of one volt is applied to its ends and a current of one ampere flow through it. तो ये था स्टूडेंट resistance के बारे में। अभी हम आगे पढ़ेंगे some important factors which affecting the resistance of the conductor. कुछ ऐसे फैक्टर्स के बारे में जो resistance को क्या कर सकते हैं, अफेक्ट कर सकते हैं। Resistance को अफेक्ट करने का मतलब कुछ ऐसे फैक्टर है जो resistance, किसी conductor का जो resistance है उसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं स्टूडेंट।